आज की वीडियो का टॉपिक है how to send WhatsApp messages to new Facebook leads. इस automation में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि कैसे जब भी आपके Facebook Lead Ads के द्वारा कोई न्यू लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली आप उस लीड को उसके WhatsApp पे एक मैसेज सेंड कर सकते हो, जिस भी तरह का मैसेज आप चाहते हो, बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के ये प्रोसेस होगी। इसके लिए हमें ऑटोमेट करना होगा Facebook Lead Ads को इंटरैक्ट से। ओके, इंटरैक्ट एक ऐसी एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से हम WhatsApp पे मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो कैसे ये automation सेट करना है, पूरी प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, Facebook lead ads to WhatsApp. ठीक है, मैंने नाम दिया Facebook lead ads to WhatsApp. आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे Facebook Lead Ads के एक पर्टिकुलर फॉर्म को जब भी कोई पर्सन फिल करे, ऑटोमेटिकली उस पर्सन को मेरी तरफ से एक WhatsApp मैसेज सेंड हो जाए। इस automation सेट करने के लिए मैं अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ कर लूँगा Facebook Lead Ads को। ट्रिगर इवेंट में चूज़ करूँगा न्यू लीड इंस्टेंट को। कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, then add new connection पे, then connect with Facebook lead ads पे। ओके, जैसा कि आप देख रहे हैं ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया और कनेक्टेड है मेरा Facebook lead ads Pabbly Connect से, है ना। सो कनेक्शन से पहले मेक श्योर करना कि आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन हो। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक का अकाउंट जो है वो यहाँ पे लॉगिन है। ओके, सो कनेक्टेड है मेरा Facebook lead ad Pabbly Connect से। अब कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है पेज की, तो यहाँ से हमें हमारा पेज सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पेज में हमारा वो फॉर्म मौजूद है। ओके, तो मेरा जो पेज है उसका नाम है पैबली टेक। ओके, जो कि इस पेज, इस जो है पेज में मौजूद है जिसका नाम है पैबली टेक, है ना। यही वाला पेज जो है मैंने सेलेक्ट किया है। Then इसके अंदर एक फॉर्म है लीड जनरेशन फॉर्म जिसका नाम है पैबली इंटीग्रेशन। ओके, दो फॉर्म्स हैं, इनमें से एक फॉर्म है पैबली इंटीग्रेशन। इस लीड जनरेशन फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो मैं चाहता हूँ उसको WhatsApp मैसेज सेंड हो, that's why मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है। Then अब मैं क्लिक करूँगा save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे waiting for webhook response show हो रहा है। मीन्स अभी जब भी मेरे उस फॉर्म को कोई फिल करेगा तो Pabbly Connect उसकी डिटेल्स यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। अगर आपको कनेक्शन कैसे करना है, क्या कैसे टेस्ट करना है वो आपको जानना है, तो आपको क्लिक करना होगा लर्न मोर पे।
लर्न मोर पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट्स के द्वारा सारी चीज़ें बताई गई हैं कि कैसे आपको आगे की प्रोसेस करनी है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा Facebook lead ads testing tool. Okay, तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका Facebook lead ads testing tool open हो जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरे सामने ओपन हो गया है। आपको यहाँ से अपना पेज सेलेक्ट कर लेना है। ये रहा मेरा पेज पैबली टेक, चूज़ कर लिया है। देन यहाँ से फॉर्म सेलेक्ट कर लेना है, ये रहा पैबली इंटीग्रेशन। देन आपको प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करके इस फॉर्म को सबमिट करना है। तो मैंने क्लिक किया प्रीव्यू फॉर्म पे तो मेरा फॉर्म जैसा कि आप देख रहे हैं सामने ओपन हो गया है, जिसका नाम है पैबली टेक। ओके, है ना, पेज का नाम है पैबली टेक, फॉर्म का नाम है पैबली इंटीग्रेशन। तो कुछ सिंपल सा मैंने फॉर्म बनाया हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग जैसा भी फॉर्म बनाना चाहते हैं वैसा बना सकते हैं। एक टेस्ट के लिए यहाँ पे मैं मान लीजिए मैं कोई यूज़र हूँ और मैं यहाँ पे अपना डेटा ऐड कर देता हूँ। मान लीजिए मेरा नाम है डेमो क्लाइंट और मेरा ईमेल एड्रेस है demo at the rate Pabbly tutes dot com. ठीक है, ये मेरा ईमेल एड्रेस है, सिंपल। देन फुल नेम अपना ऐड कर देता हूँ, जैसे कि मैंने बताया मेरा नाम है डेमो कस्टमर। ठीक है, देन यहाँ पे फ़ोन नंबर अपना ऐड कर देता हूँ मैं, ओके नाइन, ओके नाइन। ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करके सबमिट कर देता हूँ इस फॉर्म को। तो यहाँ सक्सेसफुली सबमिट हो गया है फॉर्म। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। तुरंत यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, जैसा कि आप देख रहे हैं email address, full name, phone number, बाकी की डिटेल्स। ओके, इसका मतलब यह है कनेक्शन परफेक्टली वर्क कर रहा है Pabbly Connect और Facebook Lead Ads के बीच में। अब जब भी मेरे फॉर्म को कोई फिल करेगा जिसका नाम है पैबली इंटीग्रेशन, जो कि मौजूद है पैबली टेक पेज में, उस फॉर्म को फिल करने के बाद उसकी डिटेल्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे रिसीव हो जाएंगी Pabbly Connect के पास। ठीक है, तो अब मैं चाहता हूँ ये जो डेमो कस्टमर है जिन्होंने फॉर्म फिल किया है, इनको इनके WhatsApp नंबर पर मेरी तरफ से एक जो है मैसेज सेंड हो जाए। ऐसा automation सेट करने के लिए और हर बार ऐसे ऑटोमेटिकली कराने के लिए हमें क्या करना होगा, नीचे आना होगा, अपनी सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा इंटरैक्ट को। ओके, सो मैं सर्च करूंगा और चूज़ कर लूँगा इंटरैक्ट को। इंटरैक्ट की हेल्प से ही हम WhatsApp पे मैसेज सेंड करेंगे। एक्शन इवेंट पे मैं क्लिक करके चूज़ कर लूँगा सेंड WhatsApp टेम्पलेट मैसेज को, क्योंकि एक टेम्पलेट मैसेज ही हम सेलेक्ट सेंड करने वाले हैं। कनेक्ट पे क्लिक करके कनेक्शन बनाऊंगा, ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करूंगा तो ये मुझसे सीक्रेट की मांगेगा। सीक्रेट की के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है इंटरैक्ट अकाउंट, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने से पहले मेक श्योर करना कि आपका इंटरैक्ट का जो अकाउंट है वो लॉगिन हो, तभी आप इस पेज पे पहुंच पाएंगे। जैसे ही पेज पे पहुंचोगे नीचे स्क्रॉल करना, ये रही सीक्रेट की, कॉपी पे क्लिक करके उसको कॉपी कर लेना और वापस Pabbly Connect पे आके यहाँ पे पेस्ट करके सिंपली सेव पे क्लिक कर देना, तो आपका कनेक्शन हो जाएगा। मैं ऑलरेडी कनेक्शन बना चुका हूँ, that's why select existing connection पे क्लिक करके जस्ट सेव पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा इंटरैक्ट Pabbly Connect से। अब कंट्री कोड, फ़ोन नंबर को स्किप करते हुए सीधे फुल फ़ोन नंबर ऐड करूंगा, जिसको भी मैसेज सेंड करना है उसका full phone number means with country code, जैसा कि नीचे एग्जांपल दिया है, ये रहा country code plus nine one, then उसके बाद फ़ोन नंबर। तो दैट्स वाई मैंने अपने जो है फॉर्म के अंदर डिटेल्स जो ऊपर हमें रिसीव हो गई हैं वही डिटेल्स हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। ये रहा हमारे पास विद कंट्री कोड है, WhatsApp नंबर, तो ये नंबर हम इस ब्लैंक फील्ड में ऐड कर देंगे फुल फ़ोन नंबर वाली। ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे? आपको जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे ऑप्शन आता है आपकी प्रीवियस स्टेप का, ट्रिगर एप्लीकेशन का, क्लिक कीजिए, उस पर सारा डेटा ओपन हो जाएगा। हमें चाहिए फुल फ़ोन नंबर, ये रहा फ़ोन नंबर, क्लिक करके ऐड कर दीजिए। जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब भी कोई पर्सन हमारा फॉर्म फिल करेगा तो ऑब्वियस सी बात है उसका फ़ोन नंबर डिफरेंट होगा, हर पर्सन का फ़ोन नंबर डिफरेंट होगा, तो जो भी उन लोगों के फ़ोन नंबर होंगे वो by one by one change होके यहाँ पे ऐड होते जाएंगे ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये नंबर मैंने अभी मैप किया है। तो मैप करने से ऑटोमेटिकली डेटा फिल हो जाता है, that's why mapping is important, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मैप कर दिया है डेटा। अब ये मुझसे टेम्पलेट का कोड नेम मांग रहा है, मुझसे बोल रहा है सर इस automation में जो भी टेम्पलेट आप यूज़ करने वाले हैं उसका कोड नेम बताइए। सबसे पहले तो मैं आपको अपनी टेम्पलेट से इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। तो यहाँ पे मेरी टेम्पलेट की लिस्ट ओपन है एक्टिव टेम्पलेट्स की। नीचे स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे एक टेम्पलेट आपको दिख रही होगी न्यू अंडरस्कोर लीड नाम की। तो इस टेम्पलेट का मैं यूज़ करने वाला हूँ इस automation में। कुछ इस तरह की ये टेम्पलेट है। हेडर में मैं कुछ भी नहीं भेज रहा हूँ, आप टेक्स्ट, इमेज, वीडियो, डॉक्यूमेंट वगैरह भी भेज सकते हैं। यहाँ पे बॉडी आप देख लीजिए किस तरह का मैसेज जाएगा। हेलो, हेलो के बाद करली ब्रैकेट्स में वन लिखा है। ये क्या है? मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो हर मैसेज के अंदर चेंज होगी, that's why मैंने इसे वेरिएबल बनाया है ना। हेलो के बाद आएगा किसका नाम, फॉर्म सबमिट करने वाले का नाम। ऑब्वियस सी बात है हर बार नाम अलग होगा, डिफरेंट होगा, that's why मैंने इसको वेरिएबल बनाया। आपके अकॉर्डिंग आपके मैसेज में जितनी भी वैल्यूज़ वर्ड्स चेंज होने वाले हैं हर मैसेज में, तो आप उनको इसी तरह से वेरिएबल बना देना, जैसे कि मैंने बनाया एक और ये दो, मेरे यहाँ पे दो जगह बनाए, ठीक है। आप तीन चार पाँच जितनी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की एक टेम्पलेट है। फूटर मैंने कुछ भी नहीं रखा है और बटन्स के अंदर भी कुछ भी नहीं रखा है, कॉल टू एक्शंस वाले बटन्स, ठीक है। आता हूँ अब आ, मुद्दे पे। मुद्दा क्या था, हमें चाहिए था नेम टोकन, ओके। क्या चाहिए था? टेम्पलेट कोड नेम, ठीक है। तो टेम्पलेट कोड नेम कैसे मिलेगा? आपको अपनी टेम्पलेट ओपन करनी है, देन जाना है लिंक पे। लिंक के अंदर टेम्पलेट स्लैश के बाद वाला जो पार्ट है वो आपको कॉपी करना है जब तक दूसरा स्लैश नहीं आ जाता। ये रहा, ठीक है, ये आ गया स्लैश। अब यहाँ तक हमें कॉपी कर लेना है, आना है Pabbly Connect पे और टेम्पलेट कोड नेम में पेस्ट कर देना है, ठीक है। स्लैश नहीं लगाना है, स्लैश आपको बैक स्पेस से हटा देना है, ठीक है। तो ये रहा मेरा टेम्पलेट कोड नेम, इस टेम्पलेट का कोड नेम ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया इसको। लैंग्वेज क्या है, लैंग्वेज का कोड क्या है, इंग्लिश में है तो इंग्लिश का लैंग्वेज कोड होता है ई एन, ऐड कर दिया है ना। यहाँ पे मैं लिख दूंगा ई एन, सिंपल।
देन हेडर वैल्यू, तो यहाँ पे हम कोई हेडर भेज ही नहीं रहे, ना इमेज ना वीडियो ना डॉक्यूमेंट, तो इसको मैं स्किप करूँगा। अगर कोई इमेज वीडियो या डॉक्यूमेंट हम भेज रहे होते तो उसकी लिंक हमें यहाँ लगानी पड़ती, लेकिन हम भेज ही नहीं रहे तो इसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे। अब आ जाता हूँ बॉडी वेरिएबल्स पे। तो ये क्या है, बॉडी वेरिएबल वैल्यूज़ जो हैं, यहाँ पे जो हमने वेरिएबल बनाए हैं एक और दो, इन दोनों में जो वैल्यूज़ आएंगी वो हमें यहाँ पे पुट करनी है वन बाय वन, ठीक है। तो फर्स्ट वाले हमारे वेरिएबल में क्या आएगा, फॉर्म सबमिट करने वाले का नाम। तो सबसे पहले हमें फॉर्म सबमिट करने वाले का नाम यहाँ पे मैप कर देना है, फेसबुक से मिल जाएगा, ये रहा डेमो कस्टमर। देन एक कॉमा लगाना है, स्पेस देना है और सेकंड वाला वेरिएबल जो है उसके अकॉर्डिंग वैल्यू पुट कर देनी है। तो यहाँ पे हमारी कंपनी का नाम आएगा। कंपनी का नाम यहाँ पे मैं मैनुअली लिख देता हूँ। क्यों लिख देता हूँ, क्योंकि कंपनी का नाम सेम रहेगा और जो फॉर्म सबमिट करने वाले का नाम है वो चेंज होगा हर मैसेज में, दैट्स वाई, ओके, है ना। तो यहाँ पे मैंने मैप कर दिया और इसको मैनुअली लिख दिया। आप भी अपने अकॉर्डिंग जो भी डेटा सेम रहने वाला है उसको मैनुअली लिख देना और जो चेंज होगा उसको आप मैप कर देना, simple. Then C T A button, यहाँ पे कॉल टू एक्शन बटन मैंने रखा ही नहीं है ऑप्शन, है ना, सेलेक्ट ही नहीं किया है, तो उसको भी मैं स्किप करूँगा। नीचे आऊँगा और क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा तो डेमो कस्टमर को उनके इस WhatsApp नंबर पे मेरी तरफ से एक WhatsApp मैसेज जो है सेंड हो जाएगा। तो डेमो कस्टमर का जो WhatsApp वेब अकाउंट है वो मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है। तो जैसे ही मैं यहाँ सेवन सेंड पे क्लिक करूँगा एक टेस्ट मैसेज डेमो कस्टमर को उनके WhatsApp वेब पे सेंड हो जाएगा, जो कि मैं आपको तुरंत दिखा दूंगा। तो चलिए चलते हैं Pabbly Connect पे और क्लिक करते हैं save and send test request पे। लोड हो रहा है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली। चल के चेक करते हैं, एक मैसेज भी तुरंत आ गया है, है ना, एकदम परफेक्ट मैसेज आया इंटरैक्ट की तरफ से। Hello demo customer, thank you for reaching out to us, we are excited to hear from you and learn more about how we can help you. Our team will be in touch with you shortly to schedule a call and discuss your needs in further details. Please let us know if you have any questions or concerns. In the meantime, regards Pabbly team. एकदम परफेक्ट एसएमएस मैसेज आया है मेरे पास WhatsApp पे, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। और यहाँ पे जो नाम जिन जिन जिन्होंने फॉर्म फिल किया था उनका नाम यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है automation हमारा सेट हो गया, हमें जस्ट क्लिक करना है सेव पे और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होने वाली है। क्या होगा ऑटोमेटिकली मैं बता देता हूँ। अब जब भी हमारे Facebook lead ad के उस फॉर्म को कोई फिल करेगा और कोई न्यू लीड रिसीव होगी इंस्टेंटली, तो ऑटोमेटिकली उस पर्सन को जिसने फॉर्म सबमिट किया है हमारी तरफ से एक WhatsApp मैसेज सेंड हो जाएगा। पूरा का पूरा मैसेज एकदम सेम रहेगा, सिर्फ चेंज क्या होगा, उसका नाम। ओके, जिसने भी फॉर्म सबमिट किया है उसका नाम हेलो के बाद आके ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा और उस पर्सन को मैसेज सेंड हो जाएगा बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के। और जब तक ये वर्क फ्लो ऑन है, ये प्रोसेस इंस्टेंटली और ऑटोमेटिकली होती ही रहेगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं पैबली फॉरम का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.